पूरी टीम सिर्फ 9 रनों पर धेर, सिर्फ 4 गेंदों में मेच हुआ रफा दफा ये कैसा इंटरनेशनल मेच है दोस्तो अगर कोई कहे कि क्रिकेट टीम इंटरनेशनल T20 मुकाबले में सिर्फ 9 रनों पर धेर हो गई तो सायद विश्वास ना हो लेकिन ऐसा हुआ है यही नहीं विपक्षे टीम ने सिर्फ 4 गेंदों में ही लक्षा हासिल करते हुए इतियास रच दिया है दोस्तो आप भी पूरी ख़वर जानना चाहते हैं तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा चैनल पर जो जो पहली वार जुड़ रहे हैं इसी तरह का अपडेट के लिए सस्काइब करके और लोडेफिकेशन प्रेस कर दीजिएगा दोस्तो जानकारी के लिए आपको बचा दें क्रिकेट को और निस्चत्ताओं का खेल का जाता है यहां तक की आकरी गेंद ना फिके जाए तब तक कुछ भी हो सकता है टीम दस रनों पर भी डेह रहो सकती है और वही टीम हाई एक्ट स्कोर का रिकार्ड भी बना सकती है अब थाइलेंड और फिलिपिन्स के बीच हुए मुकाबले को ही ले लीजिए इस महिला इंटेनेशनल T20 में एक टीम ने 11.1 ओबर तक बेटिंग की और सिफ 9 रन बनाए जबाब में दूसरे टीम ने सिर्फ 4 गिंदों में बिना किसी विकेट के नुक्सों के 10 रन बनाते हुए 10 विकेट से धाकर जीत दर्ज कर ली दोस्तो जानकारी के लिए आपको पता दे पहले बेटिंग करने उतरी फिलिपिन्स की और सि कोई भी बल्लेवाट दाही का आख़ापार नहीं कर सकी टीम की और से 4 बेटर ने 2-2 रन बनाए जबकि 1 रन अतिरिक तरहा इस तरह से स्कोर बोर्ड पर 9 रन दर्ज हुए इस बहत आसान लक्ष का पीछा करने उतरी थाइलेंडी क्रिकेट टीम ने हैलक्स इसमीत की और से किये गए पहले ही ओबर की 4 गिंदों में मैच को खत्म कर दिया और आशान जीत रददर्ज किया दोस्तों इसी तरह का अपडेट के लिए चेनल को सब्सक्राइब करके और लोडिफिकेशन प्रेस कर दीजिए